नमस्कार दोस्तों, मैं सोनू और आप देख रहे हैं technical sonu tech channel. दोस्तों, आज का video बहुत ज़्यादा नॉलेजेबल है आप सभी के लिए। इस video में आज मैं आपको Bathroom में पाइप फिटिंग करना सिखाऊंगा। Bathroom में प्रॉपर तरीके से cpvc pipe को या फिर यूपीवीसी पाइप को, यानी कि किसी भी पाइप को प्रॉपर तरीके से कैसे किया जाता है, उसमें प्रेशर को मेंटेन करने के लिए दोस्तों किस साइज का आउटलेट डालना चाहिए और पाइप फिटिंग को किस तरह से घुमाए ताकि जो है जो ग्राहक हैं उनका पाइप भी कम लगे और इन फ्यूचर उसमें दोस्तों ब्लॉकेज भी ना आए। प्रेशर दोस्तों काफ़ी अच्छा है। कंप्लीट जानकारी दूंगा और साथ में ही दोस्तों मैं Bathroom में जितना भी फिटिंग होता है दोस्तों, जैसे Wash basin हो गया, Shower हो गया, कंसील्ड हो गया, वॉल मिक्सर हो गया और इंडियन सादा सीट के लिए जो टैप हो गया दोस्तों, ये सबका हाइट कितना रखना है, ये सबकी पूरी कंप्लीट जानकारी दूंगा। एक एक पॉइंट को एक्सप्लेन करूंगा ताकि जो है आपको बेटर तरीके से समझ आ सके। इसलिए इस video को आप लोग शुरू से लास्ट तक देखते रहिए और चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन को प्रेस कीजिए, ऑल पे क्लिक कीजिए ताकि मेरी आगे आने वाली सभी हर नई video का नोटिफिकेशन आप तक पहुंचे और आपसे कोई भी अपडेट मिस ना होने पाए। तो दोस्तों अब चलिए मैं आपको Bathroom में cpvc pipe को फिट करना सिखाता हूं। अब देखिए दोस्तों, अभी मैं एकदम ऊपर हूं, जो अपना टैंक है ना, टैंक वहां पे लगेगा और मैं आपको बेहतर तरीके से एक्सप्लेन कर सकूं इसलिए देख सकते हैं यहाँ पे मैं cpvc pipe को फिट करके इस तरह से बाहर ऊपर में निकाल दिया हूँ। टैंक यहाँ पे कनेक्ट होगा। अब यहाँ पे मैं आपको एक एक पॉइंट एक्सप्लेन करूँगा, यहाँ से एक्सप्लेन करते हुए Bathroom तक लेके जाऊँगा, प्रॉपर तरीके से एक्सप्लेन कर सकूंगा। ये डिज़ाइन अगर आपको पसंद आता है तो इस तरह से आप भी फिटिंग कर सकते हैं। इसमें दोस्तों प्रेशर काफ़ी अच्छा आएगा। चलिए थोड़ा सा नज़दीक आइए कैमरा। हम्म। अब देखिए यहाँ पे दोस्तों आप देख सकते हैं, यहाँ पे देखिए, यहाँ पे राइट साइड में एक इंच का पाइप है, ये मोटर का पाइप है, यहाँ से ये इनलेट जा रहा है, टैंक को भरेगा। उसके बाद आप यहाँ पे आप देख सकते हैं दो आउटलेट दिख रहा है, ठीक है, दो आउटलेट है यहाँ पे, सवा इंच का है। प्रेशर को मेंटेन करने के लिए यहाँ पे मैं सवा इंच डाला हूँ। उसके बाद इसको मैं नीचे यहीं पे अभी रिड्यूस कर दूंगा ताकि जो है प्रेशर काफ़ी ज़्यादा आए। देख सकते हैं यहाँ पे तीनों पाइप को मैं इस तरह से ऊपर निकाल दिया हूँ, दो सवा का है और एक एक इंच का है। अब देखिए यहाँ से इस तरह से नीचे आया। अब देखिए यहाँ पे एक पॉइंट दे दिया हूँ मैं, क्लाइंट का डिमांड था कि यहाँ पे एक टैप चाहिए, तो देख सकते हैं यहाँ पे ये सवा इंच का टी दिया। उसके बाद यहाँ पे इसको मैं रिड्यूस किया सवा बाई एक का पुश लगा के। उसके बाद देख सकते हैं यहाँ पे मैं दे दिया one by one by two का ब्रास एल्बो, यहाँ पे एक टैप लग जाएगा। तो अब तीनों पाइप इस तरह से नीचे आया। अब देखिए यहाँ पे देख सकते हैं किस तरह से टर्न किया हूँ पाइप को, इसी तरह से आपको करना है। यहाँ पे बिल्कुल करीब में जब डबल एल्बो आप लगाएंगे तो उस टाइम दोस्तों उसमें कचरा भी फंसेगा और प्रेशर भी डिक्रीज हो जाएगा। इसलिए देख सकते हैं यहाँ पे एल्बो को इस एंगल में दिया, 45 दिया। अब जो पानी ऊपर से आएगा सीधा यहाँ पे स्लिप करके आगे भेज देगा, ठीक है। तो इस तरह से इसमें प्रेशर डिक्रीज नहीं होगा, बस यही सब आपको ध्यान रखना होता है, ठीक है। जब आप इस तरह से ध्यान रख के काम करेंगे, इस तरह से करेंगे तो प्रेशर दोस्तों काफ़ी ज़्यादा आएगा, ब्लॉकेज भी नहीं आएगा, ठीक है। देख सकते हैं यहाँ पे अब इसको मैं यहीं पे रिड्यूस कर रहा हूँ। ये दोनों जो सवा इंच वाला है इसको मैं एक इंच कर दे रहा हूँ। ये दो Bathroom का आउटलेट है, यहाँ से निकल के जा रहा है। देखिए अब यहाँ से एक इंच ये हो गया, एक इंच ये भी हो गया और ये वाला जो है ये मोटर का है। तीन एल्बो यहाँ पे दिया, तीन फोर्टी फाइव दे के इस तरह से आगे लिया मैं। अब यहाँ से दोस्तों ये जो सवा वाला पाइप है दोनों, इसको मैं रिड्यूस करके एक इंच बना दिया हूँ। अब यहाँ से तीनों पाइप दोस्तों एक इंच का हो जाता है, ये दोनों आउटलेट भी, उसके बाद ये मोटर वाला भी। उसके बाद आप देख सकते हैं यहाँ से ये नीचे जा रहा है, ये देखिए।
यहाँ पे देख सकते हैं तीन एल्बो दिया मैं एक इंच का, उसके बाद अब ये सीधा यहीं से डाउन हो रहा है, ठीक है। अब चलिए मैं नीचे आपको दिखाता हूँ कैसे कैसे पाइप को घुमाया जाता है। अब देखिए दोस्तों, अभी मैं नीचे आ गया हूँ और देख सकते हैं यहाँ से पाइप मेरा डाउन हो रहा है, ठीक है। ऊपर से जो मैं दिखाया हूँ, अब देख सकते हैं यहाँ पे डाउन हो रहा है। तो अभी यहाँ पे दो आउटलेट है, दो Bathroom के लिए है। सबसे पहले मैं आपको Bathroom ही दिखा देता हूँ, Bathroom कहाँ कहाँ पे है। देखिए अभी जहाँ पे मैं खड़ा हूँ, इसके देखिए मेरे राइट साइड देखिए, राइट साइड में यहाँ पे आप देख सकते, ये देखिए यहाँ पे एक Bathroom ये है, ये देखिए एक Bathroom ये है। उसके बाद यहाँ पे ये वाला जो देख रहे हैं एरिया है दोस्तों, ये Kitchen वाला है, ठीक है। अब ये राइट साइड हो रहा है, इसी के जस्ट लेफ्ट साइड में दोस्तों एक Bathroom है और एक Kitchen है। ये देखिए, ये देखिए ये वाला दोस्तों एक Bathroom है, उसके बाद ये वाला एक Kitchen है, देख सकते हैं। तो सेपरेट कनेक्शन हुआ है, जब दो Bathroom हो तो एक से नहीं जोड़ना चाहिए, उसको सेपरेट कनेक्शन करना चाहिए। और कभी दोस्तों ग्राउंड फ्लोर और फर्स्ट फ्लोर पे फिटिंग हो रहा है तो भी पाइपलाइन को सेपरेट ही डालना चाहिए। एक पाइपलाइन अगर आप घुमाएंगे ग्राउंड फ्लोर का और फर्स्ट फ्लोर का, तो दोस्तों प्रेशर में दिक्कत आएगा। नीचे का जब कोई व्यक्ति टैप को ओपन कर देगा तो ऊपर का पानी टोटल पूरा बंद हो जाएगा, ठीक है। अभी मैं आपको दोनों Bathroom दिखा दिया हूँ, Kitchen भी दिखाया। अभी जहाँ पे मैं खड़ा हूँ ये लॉबी वाला एरिया है, लॉबी से ही दोस्तों ये पाइप घूम के आया हुआ है, ठीक है, देख सकते हैं। मैंने ग्राहक को बोला था कि Bathroom से मैं निकाल देता हूँ होल करके, लेकिन उन्होंने कहा कि नहीं, लॉबी से ही आप घुमाते हुए लाइए। तो आप दोस्तों देख सकते हैं यहाँ पे तीनों पाइपलाइन इस तरह से नीचे आया। ये वाला जो आप देख रहे हैं दोस्तों ये मोटर वाला पाइपलाइन है, उसके बाद ये दोनों आउटलेट है। यहाँ पे इस तरह से मैं तीन एल्बो देके कनेक्ट किया। उसके बाद दोस्तों देख सकते हैं ये मोटर वाला जो पाइपलाइन है ना, इसको मुझे यहाँ पे लेके आना था। देख सकते हैं मोटर क्योंकि यहीं पे कनेक्ट होगा। यहाँ पे आप देख सकते हैं यहाँ पे हैंड पंप लगा हुआ है, ठीक है। ग्राहक का डिमांड है कि मोटर यहीं पे लगेगा, इसलिए पाइप को यहाँ पे लाके रोका हूँ मैं। तो देखिए अब यहाँ पे ये जो पाइपलाइन है ना, इसको मुझे इस पाइप में कनेक्ट करना था, ठीक है। ये मोटर वाला जो जा रहा है ये देखिए यहाँ पे कनेक्ट है, तो देखिए यहाँ पे ओवरबैंड भी नहीं लगता, इसलिए देखिए इसको मैं कैसे यहाँ पे कनेक्ट किया हूँ। यहाँ पे एक टी दिया, पीछे से इसको मैं लिया हूँ, पाइप को पीछे से लिया, एक एल्बो दिया उधर, उसके बाद थोड़ा सा टी को मैं क्रॉस किया हूँ। उसके बाद देख सकते हैं यहाँ पे डबल फोर्टी फाइव लगा के इसको मैं क्रॉस कर दिया, ठीक है। अब यहाँ भी अगर आप एल्बो लगाएंगे तो प्रेशर काफ़ी ज़्यादा डिक्रीज होगा, मोटर पे लोड भी आएगा जब टैंक को भरेगा तो, ठीक है। इसलिए यहाँ पे डबल फोर्टी फाइव दिया, एक तरफ एल्बो एक तरफ डबल फोर्टी फाइव लगा के इस तरह से इसको मैं नीचे ले लिया, देख सकते हैं। अब मोटर यहीं पे इंस्टॉल हो जाएगा। अब देखिए ऊपर से समझिए, देखिए प्रॉपर तरीके से पाइप फिटिंग करना है, कटिंग चिपिंग आपको बिल्कुल प्रॉपर तरीके से करना है, ठीक है। पाइप अगर बाहर आएगा तो प्लास्टर में मजबूती नहीं होगा, प्लास्टर जो है दोस्तों फट जाएगा कुछ टाइम के बाद। तो इस बात का ध्यान रखना, आपको एक इंच का पाइप फिटिंग अगर करना है तो आपको पाँच इंच का ग्राइंडर यूज करना है, उसमें छः इंच का ब्लेड लगा सकते हैं आप। देख सकते हैं यहाँ पे कटिंग चिपिंग प्रॉपर तरीके से हुआ है। पाइप फिटिंग करने के बाद भी दोस्तों यहाँ पे, यहाँ पे पौना इंच का जगह बच रहा है, ठीक है, मसाला पकड़ करने के लिए। आप देख सकते हैं तीनों पाइपलाइन इस तरह से आगे जा रहा है। सबसे ऊपर वाला दोस्तों मोटर वाला है, उसके बाद ये दोनों नीचे वाला जो है ये आउटलेट है। दो आउटलेट है जो मैं अभी आपको दिखाया हूँ। राइट साइड भी Bathroom है, लेफ्ट साइड भी Bathroom है इधर, ठीक है। तो दो आउटलेट है, एक मोटर है। अब देखिए इस तरह से आगे आया, अब देखिए यहाँ पे देखिए, इधर देखिए, अभी मैं जस्ट Bathroom के सामने आ गया हूँ, Bathroom और Kitchen के सामने मैं खड़ा हूँ। तो देखिए ऊपर वाला जो है दोस्तों मोटर वाला है। अब यहाँ पे एक टी लगा के, ठीक है, इसको मैं दे दिया Bathroom में, और बीच वाला जो है दोस्तों ये इस Bathroom का आउटलेट है, इस Bathroom का सेपरेट आउटलेट है। अब ये जा रहा है दोस्तों टैंक में कनेक्ट होगा, सेपरेट कनेक्शन है, ये यहीं पे समाप्त हो जाता है एक Bathroom का और Kitchen का। उसके बाद सबसे नीचे वाला जो पाइप है दोस्तों ये दूसरे वाले Bathroom का है, सेपरेट कनेक्शन। अब इस तरह से दोनों पाइपलाइन दूसरे वाले Bathroom के लिए आगे जा रहा है। ये देखिए ये दोनों दूसरे वाले Bathroom के लिए आगे जा रहा है। तो अब चलिए इस Bathroom में मैं आपको एक्सप्लेन करता हूँ Kitchen में और Bathroom में। तो आप देखिए अभी जहाँ पे खड़ा हूँ दोस्तों ये Bathroom का एंट्रेंस है। ये देखिए Bathroom में एंट्री किया मैं। अब यहाँ पे देखिए, इधर दिखाइए, यहाँ पे देखिए दोनों पाइपलाइन मेरा इस तरह से Bathroom में प्रवेश कर रहा है। ऊपर वाला दोस्तों मोटर वाला है, नीचे वाला दोस्तों टैंक वाला सप्लाई लाइन है। अब इस तरह से ये Bathroom के अंदर आ गया, ठीक है, Bathroom के अंदर मैं आ गया हूँ। Bathroom का जो साइज है दोस्तों वो नौ बाई पाँच फीट का है, ठीक है, यानी कि नौ फीट लंबा है, पाँच फीट इसकी चौड़ाई है। तो देख सकते हैं दोनों पाइपलाइन इस तरह से आगे जा रहा है। ऊपर वाला दोस्तों मोटर वाला है, नीचे वाला टैंक वाला है। अब मुझे यहाँ पे गीजर का पॉइंट देना था। देखिए गीजर का पॉइंट कैसे बनाते हैं वो मैं आपको एक्सप्लेन करता हूँ। देखिए गीजर का जो पॉइंट है दोस्तों यहाँ पे एक इंच का पाइप है, सबसे ऊपर इसको मैं रिड्यूस किया हूँ प्रेशर मेंटेन करने के लिए सवा इंच किया हूँ, ठीक है। अब देखिए यहाँ पे मैं एक टी दिया, उसके बाद इतना पाइप का टुकड़ा दिया, उसके बाद यहाँ पे मैं दे दिया one by one by two का, यानी कि एक बाई आधा का ब्रास एल्बो। तो दोस्तों ये है कोल्ड वाटर के लिए। कभी भी दोस्तों गीजर का जो पॉइंट है उसको आपको राइट साइड कोल्ड वाटर रखना है, लेफ्ट साइड में हॉट वाटर रखना है। तो ये कोल्ड वाटर हो गया, उसके बाद हॉट वाटर ये वाला है। यहाँ पे आप देख सकते हैं मैं थ्री फोर का पाइप डाला हूँ और यहाँ पे three four by one by two का ब्रास एल्बो भी मैं दिया हूँ। तो दोस्तों ये गीजर का पॉइंट हो गया। अब देखिए गीजर का जो पॉइंट है ना, इसमें दोस्तों हॉट वाटर में आप हमेशा पौना इंच और आधा इंच का पाइप रखेंगे, भूल के भी यहाँ पे एक इंच नहीं रखेंगे, ठीक है। एक इंच का पाइप दोस्तों यहाँ पे आप रख सकते हैं। इसमें दोस्तों कोल्ड वाटर में जो है ना, इसमें आप किसी भी साइज का पाइप रखिए, कोई दिक्कत नहीं है। पौना रखिए, आधा रखिए, एक इंच रखिए, दो इंच रखिए, डेढ़ इंच रखिए, सवा रखिए, कोई भी दिक्कत नहीं है। लेकिन यह हॉट वाटर में आपको हमेशा पौना इंच का ही पाइप डालना है। अगर इसमें आप यदि आप ऐसा करते हैं, एक इंच का पाइप डालते हैं तो प्रेशर डिक्रीज हो जाएगा, पहले स्टोर होगा फिर गिरेगा, स्टोर होगा फिर गिरेगा, कम ज़्यादा करके आएगा, ठीक है। तो इस बात का आपको ध्यान रखना चाहिए। अब गीजर का पॉइंट दोस्तों right side cool water, left side में हॉट वाटर। इसका हाइट मैं आपको बताता हूँ। देखिए कंप्लीट फ्लोर से मैं बता रहा हूँ। इसका जो गीजर का हाइट जो है दोस्तों, गीजर के पॉइंट का कम से कम छः फीट रखना है, मैक्सिमम सात आठ नौ रखिए, कोई भी दिक्कत नहीं है। अब इस तरह से आगे आया, ये देखिए इधर आ जाइए, देखिए ऊपर वाला पाइप भी दोस्तों इस तरह से आ रहा है। और ध्यान रखिए, देखिए कभी भी दोस्तों ये जो मेन आउटलेट वाला पाइप है ना, इसको ऊपर से ही घुमाना चाहिए। देख सकते हैं इसको मैं सात फीट के ऊपर लिया हूँ, सात फीट मेरा ये Shower है। उसके बाद यहाँ पे दोस्तों साढ़े सात फीट पे डीपीसी है और डीपीसी के ऊपर दोस्तों यहाँ पे देख सकते हैं दोनों पाइपलाइन को इस तरह से मैं लिया हूँ, ठीक है। कभी भी दोस्तों भूल के भी दोस्तों ये पाइप को आपको फ्लोर में नहीं डालना है। फ्लोर में डालेंगे लीकेज होगा तो पता भी नहीं लगा पाएंगे, काफ़ी ज़्यादा दिक्कत होगा, प्रॉब्लम होगा, फर्श भी तोड़ना पड़ेगा। अब इस पाइप में दोस्तों कभी भी फट जाए, लीकेज आ जाए तो फिर इजीली इसको रिपेयर कर सकते हैं। तो इस बात का आपको ध्यान रखना चाहिए।
ये जो मेन आउटलेट निकालना चाहिए दोस्तों Bathroom से, इसको आपको हमेशा सात फीट के ऊपर से ही निकालना चाहिए। देख सकते हैं इस तरह से पाइप फिटिंग हुआ है, बिल्कुल परफेक्ट तरीके से हुआ है, प्रॉपर तरीके से हुआ है। यहाँ पे कोई भी इसको फेल नहीं कर सकता है, इंजीनियर भी नहीं फेल कर पाएगा, क्योंकि प्रॉपर तरीके से पाइप फिटिंग किया गया है। देख सकते हैं इस तरह से डिजाइन आपको बनाना है। अब देखिए यहाँ पे दोनों पाइपलाइन इस तरह से नीचे आ रहा है। सबसे ऊपर वाला दोस्तों मोटर वाला सप्लाई लाइन है। अभी आगे मैं बता रहा हूँ मोटर वाला Bathroom के अंदर क्यों दिया जाता है। देखिए इस तरह से नीचे आया मोटर वाला, उसके बाद ये वाला जो आप देख रहे हैं ये टैंक वाला है, ठीक है, ये टैंक वाला नीचे आ रहा है। उसके बाद ये थ्री फोर का पाइप है, गीजर वाला होके आ रहा है हॉट वाटर। अब देखिए यहाँ पे हॉट वाटर और दोस्तों ये कोल्ड वाटर टैंक वाला और ये मोटर वाला इस तरह से नीचे आ रहा है। ऊपर से तो देख सकते हैं ये Shower वाला लाइन है, ठीक है। अब देखिए नीचे आ जाइए, यहाँ पे देखिए, अब यहाँ पे दोस्तों देख सकते हैं cold water supply line tank से जो आ रहा है, यहाँ पे आप देख सकते हैं एक टी यहाँ पे दिया 45 एंगल में, 45 एंगल में ये है। उसके बाद एक 45 यहाँ पे दे दिया मैं, तो अभी यहाँ से ये 90 डिग्री बनता है। उसके बाद अब ये जा रहा है दोस्तों पीछे, इसके जस्ट बगल में Kitchen है, तो यहाँ से ये cold water supply line kitchen के लिए जा रहा है, इसलिए यहाँ पे मैं टी से कनेक्ट करके दे दिया, इधर पीछे से Kitchen में चला गया। उसके बाद यहाँ पे अब आप देख सकते हैं डबल टी में लगाया हूँ, ये देखिए यहाँ पे एक टी दिया, ठीक है, उसके बाद एक टी यहाँ पे दे दिया। अब यहाँ पे टी में दोस्तों देख सकते हैं one by one by two का ब्रास एल्बो दे दिया दोस्तों, ये कोल्ड वाटर सप्लाई लाइन के लिए हो गया। यहाँ पे एक टैप लगेगा, ठीक है। वाटर के लिए ग्राहक ने मना किया था, इसलिए यहाँ पे मैं तीन टैप दे दिया हूँ। Comon bathroom बन रहा है ये, ठीक है। Bathroom का डिजाइन तो दोस्तों मास्टर Bathroom लग्जरी Bathroom बन जाता है इसमें, लेकिन यहाँ पे अभी Comon bathroom fitting हुआ है। तो देखिए ये कोल्ड वाटर सप्लाई लाइन हो गया टैंक वाला। उसके बाद ये वाला जो है दोस्तों ये हॉट वाटर है। यहाँ पे दोस्तों three four by one by two का ब्रास एल्बो दे दिया, तो ये यहाँ पे हॉट वाटर आएगा, यहाँ पे कोल्ड वाटर आएगा। उसके बाद ये वाला जो लाइन देख रहे हैं दोस्तों ये मोटर वाला है। आप देखिए मोटर वाले पाइप में भी दोस्तों यहाँ पे टी दिया 45 एंगल में, एक 45 पीछे से दिया, 90 डिग्री बन के ये मोटर वाला सप्लाई लाइन Kitchen के लिए जा रहा है। यहाँ से कोल्ड वाटर जा रहा है Kitchen के लिए और यहाँ से मोटर वाला जा रहा है, दो सप्लाई जा रहा है Kitchen में भी। अभी मैं बताऊंगा आपको Kitchen में दोस्तों ये कोल्ड वाटर और मोटर वाला सप्लाई लाइन क्यों दिया गया है, तो आप ध्यान से समझिए। देखिए अब यहाँ पे दोस्तों ये मोटर वाला हो गया और दोस्तों ये कोल्ड वाटर हो गया। अब इसको मुझे Shower के लिए देना था, तो देखिए Shower के लिए अब ऐसा नहीं है, देखिए एक इंच से पाइप फिटिंग हुआ है तो यहाँ पे Shower के लिए भी एक इंच का ही पाइप डाल दूँ। मैं कई बार देखा हूँ, आपको भी दिखाया हूँ, एक्सप्लेन किया हूँ। यहाँ पे आपको भूल के भी एक इंच का पाइप नहीं लगाना है Shower के लिए, क्योंकि दोस्तों देखिए अब अगर आप यहाँ से एक इंच का पाइप लगाएंगे तो जो प्रेशर यहाँ पे मिलेगा ना वो प्रेशर ऊपर नहीं मिलेगा, क्योंकि दोस्तों पानी का जो फ्लो होता है वो ऊपर से नीचे होता है, ना कि नीचे से ऊपर की तरफ। तो जब आप पानी को पहले नीचे लाएंगे उसके बाद ऊपर उठाएंगे तो प्रेशर थोड़ा सा डिक्रीज हो जाता है, ठीक है। और उसी प्रेशर को एडजस्ट करने के लिए यहाँ पे पाइप को आपको रिड्यूस करना पड़ेगा। तो आप देखिए यहाँ पे इस तरह से Shower वाला जो पाइपलाइन है इसको मैं ऊपर भेज रहा हूँ। और देखिए यहाँ पे मैं दिया हूँ दोस्तों, देख सकते हैं यहाँ पे आशीर्वाद का कंसील्ड है, ठीक है। आशीर्वाद का जो कंसील्ड है दोस्तों देख सकते हैं एम टी ई लेस है, इसमें एम टी ई लगाने की जरूरत नहीं है। ग्राहक का इसमें दोस्तों तीन सौ रुपये बचता है, ठीक है। देखिए यहाँ पे सी पी वी सी है, ये C P पीवीसी कंसील्ड है, देख सकते हैं पाइप को डायरेक्ट मैं लगा दिया हूँ और Plumber का जो समय है दोस्तों वो भी काफ़ी ज़्यादा बचता है। ये देखिए इसको मैं निकाल के आपको दिखाता हूँ। देखिए यहाँ पे इसका जो स्पिंडल है वो मैं निकाल लिया हूँ, यहाँ पे इंड कैप में लगा दिया हूँ, इस तरह से देख सकते हैं। अब जो स्पिंडल है वो यहाँ पे इस तरह से कनेक्ट हो जाएगा, टाइल्स लगने के बाद उसका फ्लंज वगैरह सब कुछ यहाँ पे फिट हो जाएगा। देखिए इस तरह से। तो ये आशीर्वाद का कंसील्ड हो गया दोस्तों। उसके बाद अब ये पाइपलाइन Shower वाला इस तरह से ऊपर जा रहा है, देख सकते हैं। देखिए इसको मैं दे दिया Shower के लिए। देखिए ये Shower हो गया। Shower का भी मैं हाइट आपको बता देता हूँ। देखिए Shower का जो हाइट है कंप्लीट फ्लोर से कम से कम इसको छः फीट रखेंगे, मैक्सिमम सात रखेंगे। आप देखिए सात फीट रखने का बेनिफिट ये है कि घर में दोस्तों अगर कोई छः फीट के आदमी है तो सात फीट अगर आप देंगे तो नहाने में दिक्कत नहीं होगा, काफ़ी ज़्यादा मज़ा आएगा, ठीक है। इसलिए ये जो Shower है, Shower का जो हाइट है कम से कम छः फीट रखेंगे, मैक्सिमम सात फीट रखेंगे। छः फीट रखेंगे तो छः फीट से जो कम हाइट के लोग हैं वो भी नहा सकते हैं, ठीक है। तो कुल मिला के दोस्तों Shower का जो हाइट है कम से कम छः फीट, मैक्सिमम सात फीट रखिए। ये Shower का हो गया। उसके बाद देख सकते हैं ये कंसील्ड हो गया और यहाँ पे तीन टाइप हो गया। अब आगे इधर Toilet वाला एरिया स्टार्ट होता है, वो मैं आपको दिखाता हूँ। आप देख लीजिए सबसे पहले ये ये कोल्ड वाटर हो गया, टी लगा के नीचे लिया, एक टी दे दिया। उसके बाद देख सकते हैं इधर में दे दिया, जहाँ से निकलते हैं बाहर Bathroom से। देखिए ये कोना बन रहा है, यहाँ पे दे दिया मैं, देख सकते हैं one by one by two का ब्रास टी। तो दोस्तों ये जो है ये Wash basin का पॉइंट है, ठीक है। उसके बाद यहीं से दोस्तों एक एल्बो लगा के बाहर भी मैं निकाल दिया हूँ, क्योंकि ग्राहक का डिमांड था कि अंदर भी Wash basin लग सकता है, उसके बाद बाहर भी लग सकता है। तो इसलिए यहाँ पे इधर मैं एक दे दिया एक बाई आधा का ब्रास टी, और इधर होल करके मैं दे दिया पीछे से बाहर से brass T one by one by two का, यानी कि एक बाई आधा का। तो दोस्तों इस तरह से डबल पॉइंट बना हुआ है, अंदर भी है बाहर भी है, कहीं भी लगा सकते हैं, देख सकते हैं इस तरह से। अब टी लगा के इधर मैं दिया था Wash basin के लिए इस साइड, उसके बाद यहाँ से दे दिया Toilet वाले एरिया में। अब देखिए आगे आया और देख सकते हैं यहाँ पे, आप देखिए यहाँ पे दोस्तों इंडियन सादा सीट आएगा। सबसे पीछे वाले एरिया में ये Toilet वाला एरिया स्टार्ट होता है, साढ़े तीन फीट का एरिया जो है Toilet में कवर होगा। अब यहाँ पे ये जो पॉइंट है दोस्तों इसको मैं दे दिया Flush के लिए, इंडियन सादा सीट लगेगा। और Flush दोस्तों किसी भी प्रकार का Flush लगे, ये Flush का पॉइंट है। Flush का पॉइंट दोस्तों मैं अभी दिया हूँ आउटर Flush के लिए, जो डिब्बा नुमा रहता है बाहर लगा हुआ होता है सिस्टम, ठीक है, उसके हिसाब से इसको मैं फिट किया हूँ यहाँ पे। तो Flush का जो हाइट होता है दोस्तों Flush वाले पॉइंट का, देखिए इसको आपको कम से 24 इंच से लेकर 30 इंच तक इसको आप रख सकते हैं Flush वाले को। अभी भी दोस्तों इसको मैं रखा हूँ 24 इंच पे, ठीक है। उसके बाद आप देखिए एक पॉइंट यहाँ पे दिख रहा है, ये जो है दोस्तों ये है इंडियन सादा सीट के लिए पॉइंट दिया हूँ, टब में पानी भर के फ्रेश होने के लिए। तो देखिए इसका जो कम से कम हाइट है कंप्लीट फ्लोर से, उसको आपको रखना है कम से कम 14 इंच, मैक्सिमम 16 इंच रखना है। अभी दोस्तों इसको मैं रखा हूँ 16 इंच पे। तो ये हो गया टब में पानी भर के फ्रेश होने के लिए इंडियन सादा सीट के पास ये पॉइंट है।
और देखिए अब यहाँ से मैं आपको हाइट बताता हूँ पीछे से। देखिए पीछे से जो हाइट है ना, ये पीछे वाले वाल से जगह के ऊपर डिपेंड करता है, लेकिन दोस्तों इसको कम से कम, कम से कम जो स्पेस है ना, इसको आपको रखना चाहिए 40 से 42 इंच पे, ठीक है, ये वाले पॉइंट को। तो अभी दोस्तों इसको जो है ना, इसको मैं रखा हूँ कम से कम 40 इंच पे रखा हूँ। अब देखिए यहाँ पे इंडियन सादा सीट आएगा और देखिए यहाँ पे कोई बैठेगा, उसके बाद देख सकते हैं यहाँ पे इस तरह से टैप लग जाएगा, यहाँ पे एक छोटा सा टब लग जाएगा, पानी भर के फ्रेश हो सकते हैं। तो ये हो गया दोस्तों Flush के लिए। उसके बाद ये वाला जो है दोस्तों, ये टब में पानी भर के फ्रेश होने के लिए दो पॉइंट इसका हो गया। अब दोस्तों देखिए इसका मैं हाइट आपको बता देता हूँ। ये जो तीनों टैब में दिया हूँ, हॉट वाटर, कोल्ड वाटर, उसके बाद मोटर वाला जो सप्लाई लाइन है, देखिए कंप्लीट फ्लोर से इसका जो हाइट है दोस्तों वो मैं आपको बताता हूँ। देखिए यहाँ पे अभी ये जो तीनों टैप है ना, इसको आपको बिल्कुल एकदम लेवल में रखना है, सीधा रखना है। और हाइट दोस्तों कंप्लीट टाइल्स फ्लोर से इसको आपको कम से कम रखना है तीस इंच, मैक्सिमम बत्तीस इंच। बहुत ही रेयर केस में इसको दोस्तों आप चौंतीस इंच रख सकते हैं, यानी कि तीस से थर्टी फोर इंच तक रख सकते हैं ये तीनों पॉइंट को, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे ये जो Wash basin का पॉइंट है ना, इसको अब भी आपको रखना है चौबीस इंच पे, बाईस से चौबीस इंच पे रखेंगे, चौबीस से ऊपर मत जाइएगा, नहीं तो दिक्कत होगा जब Wash basin लगेगा तो, ठीक है। इसलिए इसको आपको दोस्तों चौबीस इंच पे रखना है, ये मैक्सिमम हो गया, चौबीस के नीचे रख सकते हैं, चौबीस से ऊपर नहीं रख सकते हैं। ये Wash basin का हो गया। अब ये तीनों टैप हो गया। उसके बाद दोस्तों आप देखिए यहाँ पे बहुत ही ज़रूरी पॉइंट मैं आपको एक्सप्लेन करता हूँ, देख सकते हैं, ध्यान से समझिए, बारीकी से समझिए। यहाँ पे दोस्तों जितना भी पाइप फिटिंग हुआ, रेड लाइन बिल्कुल फ्रंट पे दिख रहा है, ठीक है, देख सकते हैं। अब देखिए रेड लाइन का बेनिफिट क्या है दोस्तों, ये दिखाने के लिए नहीं होता है। देखिए ये Plumber के काम को काफ़ी ज़्यादा आसान बनाता है। उसके बाद दोस्तों ये जो है ना, ये पहचान भी बताता है कि ये जो पाइप है ना, ये cpvc pipe red line यहाँ पे मार्किंग है, इसका मतलब हो गया दोस्तों दो पॉइंट है, दो पॉइंट मैं आपको बताता हूँ। देखिए रेड लाइन का मतलब दोस्तों यहाँ पे ये होता है कि इसमें आप हॉट वाटर कोल्ड वाटर दोनों को ले जा सकते हैं, ठीक है। और साथ ही ये Plumber के काम को काफ़ी ज़्यादा आसान बनाता है। देखिए मान लीजिए मुझे ऊपर वाला जो एल्बो है ना, इसको मुझे इस एंगल में कनेक्ट करना है, देखिए इस एंगल में, तो हम क्या करेंगे, देखिए ये रेड लाइन को एल्बो की धारी से यहाँ मैच कर लेंगे, ठीक है। उसके बाद अब टी को देखिए, टी को मुझे इस एंगल में कनेक्ट करना है, तो यहाँ पे ये रेड लाइन और ये टी का धारी इस तरह से मैच कर लेंगे, ठीक है। तो इससे दोस्तों Plumber का काफ़ी ज़्यादा समय बचता है और ग्राहक का भी बचता है, ग्राहक का पैसा बचता है, फिटिंग खराब नहीं होता है, नुकसान नहीं होता है, ठीक है। और कई बार दोस्तों ये लाइन जो लोकल पाइप होता है, लाइन तिरछा भी होता है, तो एकदम आपको लाइन के ऊपर ही नहीं डिपेंड हो जाना है। मैं आपको बता रहा हूँ ये रेड लाइन क्यों दिया होता है, मैं बता दिया आपको। तो देख सकते हैं दोस्तों ये प्रॉपर तरीके से पाइप फिटिंग हुआ है। और एक बात और दोस्तों देखिए, कभी भी दोस्तों ये Bathroom से जो आउटलेट निकाला जाता है इसको सात फीट के ऊपर से निकालिए, और पाइपलाइन को दोस्तों एक बार नीचे लाने के बाद ऊपर नहीं उठाना चाहिए। देख सकते हैं ये मेरा कोल्ड वाटर सप्लाई लाइन है, इसको मैं इस तरह से नीचे लिया। अब मुझे यहाँ पे टैप देना था, यहाँ से इधर दे दिया। देख सकते हैं कहीं भी इस Bathroom में आपको नहीं मिलेगा कि पहले पाइप को मैं नीचे लिया उसके बाद इस तरह से ऊपर उठाया। अब देखिए अगर यदि आप ऐसा करते हैं, पहले लाइन को इस तरह से नीचे लिया, ठीक है, देख सकते हैं, उसके बाद आप यहाँ से इधर ऊपर उठाएंगे तो प्रेशर डिक्रीज होगा। यहाँ पे आठ के जी का प्रेशर आएगा तो ऊपर उठाने के बाद यहाँ पे प्रेशर थोड़ा सा कम हो जाएगा, ठीक है। और साथ ही दोस्तों उसमें एयर भी आएगा, एयर निकलेगा भी नहीं। अगर एक बार बाल वाल बंद कर देंगे उसके बाद पानी को रिलीज करेंगे तो भी हवा आएगा उसमें, ठीक है, क्योंकि पानी एक बार नीचे आ रहा है उसके बाद ऊपर उठ रहा है। तो देख सकते हैं यहाँ पे इस तरह से पाइप फिटिंग हुआ है। उसके बाद आप देखिए ये मोटर वाला मैं बताता हूँ आपको Bathroom के अंदर मोटर वाला सप्लाई लाइन क्यों दिया गया है। देख सकते हैं ये मोटर वाला है। अब देखिए Bathroom के अंदर मोटर वाला जो सप्लाई लाइन है वो इसलिए दिया गया है ताकि जो है नेचुरल पानी मिले, ताज़ा पानी मिले। गर्मी के मौसम में टैंक का पानी आपका काफ़ी ज़्यादा गर्म हो जाता है और ऐसे में Bathroom में या फिर Kitchen में आप मोटर का सप्लाई देंगे तो यहाँ पे नेचुरल पानी मिलेगा। गर्मी में हल्का सा ठंडा मिलेगा, ठंडी में हल्का सा गर्म मिलेगा, क्योंकि ठंडी में भी टैंक का पानी काफ़ी ज़्यादा ठंडा हो जाता है। तो Bathroom में मोटर का जब आप पॉइंट देंगे तो नेचुरल के हिसाब से गर्मी में हल्का सा ठंडा मिलेगा, ठंडी में हल्का सा गर्म मिलेगा। इसलिए Bathroom में मोटर का सप्लाई लाइन दिया हूँ, वो भी क्लाइंट की डिमांड से। इस Bathroom का फिटिंग दोस्तों इस तरह से प्रॉपर तरीके से पूरा कंप्लीट हो जाता है। सब कुछ मैं आपको एक्सप्लेन कर दिया। देख सकते हैं इस तरह से पाइप फिटिंग होता हुआ ऊपर से देख सकते हैं ये बाहर निकल जाता है, ठीक है। एक बात मैं आपको बताना भूल गया, ये देखिए यहाँ पे दोस्तों ये जो कंसील लगा हुआ है ना, कंसील का जो हाइट है चलिए मैं आपको बता देता हूँ। देखिए कंप्लीट फ्लोर से इसका जो हाइट है ना, इसको आपको कम से कम 42 इंच रखना है, मैक्सिमम 44 इंच इसको आप रख सकते हैं। तो इस तरह से दोस्तों आप देख सकते हैं Bathroom का फिटिंग पूरा कंप्लीट हो जाता है। इस तरह से निकल के ये देखिए इधर देखिए, देखिए इस तरह से निकल के उसके बाद ये चला जाता है टैंक के पास ऊपर, जो मैं आप दिखा चुका हूँ वीडियो के स्टार्टिंग में ही। तो अब दोस्तों इस Bathroom का फिटिंग मैं आपको बता दिया। उसके बाद यहाँ से पीछे से जो होल करके मैं दिया हूँ दोस्तों Kitchen वाला, चलिए Kitchen में मैं आपको दिखाता हूँ Kitchen का पाइप फिटिंग आप प्रॉपर तरीके से कैसे करेंगे। देख सकते हैं Kitchen में एंट्री कर चुका हूँ मैं। अब देखिए यहाँ से पीछे वाला Bathroom है, Bathroom से होल करके मैं निकाला हूँ, टी लगाया, 45 लगा के इस तरह से लिया। ये दोस्तों ये कोल्ड वाटर सप्लाई लाइन है और ये वाला जो दोस्तों ये मोटर वाला है। मोटर वाला यहाँ पे क्यों दिया गया है, Bathroom में ही मैं आप पिछले वीडियो में आपको बता दिया हूँ, यहाँ भी बताऊँगा। ऊपर वाला दोस्तों कोल्ड वाटर हो गया, नीचे वाला मोटर वाला हो गया। देख सकते हैं इस तरह से आया, दो एल्बो दिया। उसके बाद अब देख सकते हैं यहाँ पे इस तरह से आया, ये देखिए यहाँ पे आ गया। अब देखिए दो एल्बो देने के बाद यहाँ पे आप देख सकते हैं एक बाई आधा का ब्रास टी दिया हूँ, यानी कि one by one by two का ब्रास टी दे दिया दोस्तों। ये हो गया दोस्तों वाटर प्यूरीफायर का पॉइंट, तीन पॉइंट है यहाँ पे। तो कभी भी दोस्तों आपको ये भूलना नहीं है इस बात को, ठीक है, आप समझ लीजिए। जब भी आप Kitchen में यहाँ पे पॉइंट दे रहे हैं हॉट वाटर, कोल्ड वाटर या फिर मोटर वाला सप्लाई या कोल्ड वाटर, तो उसके साथ में दोस्तों यहाँ पे ये जो है ना ये पॉइंट आपको एक्स्ट्रा देना है वाटर प्यूरीफायर के लिए, क्योंकि यहाँ पे दोस्तों जब सिंक मिक्सचर इंस्टॉल हो जाएगा ना तो फिर वाटर प्यूरीफायर आप कैसे कनेक्ट करेंगे, काफ़ी ज़्यादा दिक्कत होगा, ठीक है। तो वाटर प्यूरीफायर के लिए पॉइंट आप अलग से दीजिए, कहीं भी दीजिए, क्लाइंट से समझ लीजिए। सही तरीका दोस्तों इसका ये होता है कि यही इसी एरिया में आप दे दीजिए, वाटर प्यूरीफायर यहाँ पे इंस्टॉल हो जाएगा। तो देखिए आप यहाँ पे दे दिया मैं वाटर प्यूरीफायर का पॉइंट, उसके बाद इस तरह से आगे आया, एक फोर्टी फाइव दिया, यहाँ पे दे दिया ब्रास एल्बो एक बाई आधा का। तो दोस्तों ये जो है ना ये वाला कोल्ड वाटर सप्लाई लाइन है। उसके बाद ये वाला जो आप देख रहे हैं दोस्तों ये मोटर वाला सप्लाई लाइन है। आप देखिए Bathroom या फिर Kitchen के अंदर मोटर वाला सप्लाई लाइन इसलिए दिया जाता है ताकि जो है नेचुरल पानी मिले, ठंडी में टैंक का पानी काफ़ी ज़्यादा गर्म होता है, ऐसे में दोस्तों मोटर का पॉइंट आप जब आप देंगे तो मोटर जो है गर्मी में हल्का सा ठंडा पानी देगा। और इसी तरह से दोस्तों ठंडी में भी टैंक का पानी काफ़ी ज़्यादा ठंडा होता है, यहाँ पे बर्तन वगैरह धुलने में लेडीज लोग को, औरतें लोग को दिक्कत होता है। तो जब आप मोटर का सप्लाई लाइन यहाँ पे देंगे ना तो ठंडी में हल्का सा गर्म मिलेगा मोटर का पानी, इसलिए Bathroom या फिर Kitchen में मोटर का सप्लाई लाइन दिया जाता है, क्योंकि नेचुरल पानी देता है वो नेचुरल के हिसाब से, ठीक है। गर्मी में हल्का सा ठंडा देगा, ठंडी में हल्का सा गर्म देगा, इसलिए ये पॉइंट यहाँ पे दिया जाता है मोटर वाला। तो इस तरह से दोस्तों यहाँ पे ये Kitchen का पाइप फिटिंग कंप्लीट हो गया है। यहाँ पे ये भूल रहा था हाइट मैं आपको बताना, देखिए यहाँ पे ये जो पॉइंट है ना इसका हाइट मैं आपको बताता हूँ, कंप्लीट फ्लोर से बता रहा हूँ मैं। जब मार्बल वगैरह सब कुछ लग जाता है तो कम से कम छः इंच और मैक्सिमम सात इंच आना चाहिए। अभी दोस्तों इस प्लेटफॉर्म पे मार्बल वगैरह कुछ भी लगा नहीं है तो इसका जो हाइट है ना इसको मैं रखा हूँ अभी नौ इंच पे। यहाँ पे दो इंच आ जाएगा, मार्बल कवर हो जाएगा, तीन इंच आता है तो भी यहाँ पे छः इंच बचेगा, ठीक है। अब छः इंच यहाँ पे बचेगा तो यहाँ पे सिंक मिक्सचर लगेगा तो वो ऊपर आएगा थोड़ा सा, ठीक है। यहाँ से गिरेगा पानी, इतना ऊपर आएगा, इस बात का आप ध्यान रखिए। सिंक मिक्सचर इंस्टॉल होने के बाद नौ इंच अप होता है वो, तो इसी हिसाब से पॉइंट आपको बनाना है। मार्बल जब नहीं लगा हो प्लेटफॉर्म से तो उसका जो हाइट आपको कम से कम आठ इंच मैक्सिमम नौ इंच बनाना चाहिए। अभी जो रखा हूँ दोस्तों इसको मैं नौ इंच रखा हूँ। और इसके बीच की जो दूरी है दोस्तों देखिए कम से कम आपको छः इंच रखना है, मैक्सिमम सात रखना है। सात से ज़्यादा रखेंगे सिंक मिक्सचर या फिर वॉल मिक्सचर इंस्टॉल नहीं हो पाएगा। तो इसके बीच की जो दूरी है दोस्तों वो कम से कम छः इंच और मैक्सिमम सात इंच रखेंगे। इस तरह से पाइप फिटिंग Kitchen का पूरा कंप्लीट हो जाता है। देख सकते हैं इस तरह से घूम के आ रहा है। और ये देखिए यहाँ पे Kitchen में जाके, सॉरी देख सकते हैं यहाँ से Bathroom में जाके कनेक्ट हो गया है। तो दोस्तों इस video में बस इतना ही। अभी देखा आपने Comon bathroom में पाइप फिटिंग को प्रॉपर तरीके से मैं कैसे किया हूँ, इसी तरह से आपको भी करना है। ये डिज़ाइन अगर आपको पसंद आता है तो इस तरह से आप भी फिटिंग कर सकते हैं। बिल्कुल प्रॉपर तरीके से किया हूँ, इसमें ब्लॉकेज भी नहीं आएगा। पाइप फिटिंग दोस्तों देखा आपने एक इंच से मैं किया हूँ, ठीक है। और कहाँ पे थ्री फोर का पाइप यूज करना है, कहाँ पे एक इंच का यूज करना है, कहाँ पे सवा का करना है, सब कुछ मैं एक्सप्लेन किया। तो मैं उम्मीद करता हूँ ये video आपको पसंद आया होगा और उम्मीद करता हूँ जो कुछ भी एक्सप्लेन किया हूँ सब कुछ समझ में आया होगा। समझने में कहीं भी कोई भी कन्फ्यूजन हो या फिर दिक्कत हो तो आप नीचे कमेंट सेक्शन में अपना क्वेश्चन टाइप करिए, उसका रिप्लाई करने की कोशिश करूंगा मैं। और साथ ही आप लोग दोस्तों चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन को प्रेस कीजिए, ऑल पे क्लिक कीजिए ताकि मेरी आगे आने वाली सभी नई video का नोटिफिकेशन आप तक पहुंचे और आपसे कोई भी अपडेट मिस ना होने पाए। दोस्तों इस video में बस इतना ही, मैं फिर मिलूंगा किसी अगले video में एक नए टॉपिक के साथ।